नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस YouTube channel Know Your City में। आज हमारे साथ janpratinidhi के रूप में हैं तीन बार सभासद रहे श्री जे पी शर्मा जी, और आज हम इनसे बात करेंगे उनके जीवन के विभिन्न पहलुओं के बारे में, उनके किए गए कार्य के बारे में, वो कार्य जो आपके लिए किए गए होंगे। तो आपका हम बहुत बहुत स्वागत करते हैं सर हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
आ, सर आ, जो कि हमारे पास सवालों का सिलसिला काफ़ी रहता है कुछ कुछ अलग अलग विषय को लेकर के, लेकिन अभी जो पहला सवाल ये है कि आप रुड़की यूनिवर्सिटी में थे, तो रुड़की यूनिवर्सिटी में काम करते हुए राजनीति में आपने प्रवेश क्यों किया?
जी जी। एक्चुअली मैं राजनीति नहीं समझता इसको, मैं तो जनसेवा समझता हूँ। जो सभासद का कार्य होता है वो जनसेवा का कार्य है, राजनीति अपनी जगह होती है। तो मैं तो उसलिए यहाँ पर आया था और वो मैंने किया और मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब मैं करता हूँ, मुझे सुकून मिलता है, क्योंकि इसके बहुत से मतलब जो पहलू निकल के आते हैं। किसी गरीब बेटी की शादी हो, कुछ को पुस्तकें चाहिए, किसको पढ़ाई चाहिए, अपने क्षेत्र में सड़कें हैं, नालियाँ हैं, बिजली है, पानी है, किसी को मतलब जो बर्थडे सर्टिफिकेट चाहिए, किसी को दूसरा सर्टिफिकेट चाहिए, इसके काम बहुत हैं। आदमी अगर चाहे तो, लेकिन ये कह करके बहुत से छोड़ देते हैं कि कोई हमारी ड्यूटी में आता है। तो मैं तो जब भी कोई बात होती है कहता हूँ कि जो सभासद होता है वो तो एक सेवक के रूप में होता है, कोई इसमें पैसा नहीं मिलता, कोई इसका फंड नहीं होता है। तो मेरा तो ये रहा।
नहीं आ, लेकिन समाज की सेवा करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि हम कोई चुनाव लड़ें।
नहीं, चुनाव जहाँ तक बात थी, शुरू में जब मैं चुनाव लड़ा तो जिसको मैंने खड़ा किया था वो बीच में आकर के थोड़ा बैठ गया, कह रहे मैं नहीं लड़ रहा।
ओके,
तो चूँकि मैं ही उसे खड़ा किया था कि भाई तुम चुनाव लड़ो, मेरा कोई वो नहीं था, तो फिर लोगों ने कहा जी आप लड़ लो, और मैं उस टाइम निर्दलीय चुनाव लड़ा। BJP का कैंडिडेट था, उसके खिलाफ दो थे और बहुत सशक्त कैंडिडेट थे जिनका यहाँ पे वर्चस्व था, अध्यक्ष थे यूनियन के, और मैं प्रभु के आशीर्वाद से दो सौ अट्ठाईस वोटों से जीत गया था। और उसके बाद जब फिर दूसरी बार आई तो मुझे लगा कि मुझे फिर लड़ना चाहिए, तो मैं उत्तरांचल में सबसे ज़्यादा वोटों से लीड किया।
क्या बात,
और तीसरी बार फिर जो मैं लड़ा, फिर मैं BJP से लड़ा दोनों इलेक्शन, उसमें मैं अच्छे वोटों से फाइट किया।
मतलब एक ऐसी बात हो गई जैसे कि राजनीति में जिस तरीके से आपने प्रवेश किया वो जिम्मेदारी के तहत किया कि आपकी जिस तरीके से आपने दूसरे को खड़ा करने की कोशिश की तो उसकी जिम्मेदारी आपने ली और उस जिम्मेदारी का निर्वहन आप कर रहे हैं।
मेरे बारे में आप किसी से पूछ लें, अगर कोई मुझे बुलाता है तो मेरी मोटरसाइकिल को वहाँ तक जाने में छः मिनट नहीं लगते। और किसी तरह के भी किसी भी टाइम अगर किसी ने मुझे बुला तो मैं तुरंत वहीं पहुँचा। सुख में दुख में हर समय भागीदारी रहा। इस क्षेत्र में जब मैं आया, इससे पहले दो बार जो सभासद रहे दोनों प्रोफेसर थे, वो जो है अग्रवाल साहब, आर सी अग्रवाल और हमारे राकेश चंद्रा जी, दोनों सीनियर प्रोफेसर थे। तो उनको तो मतलब जो है इससे काम से कोई लिंक था ही नहीं, एक सम्मानित पद के नाते वो बन गए, हो गए। और ये आप बहुत बड़ा असत्य मानेंगे कि इसमें एक भी सिंगल ईंट या किसी तरह का कार्य नगर पालिका से नहीं था। और यहाँ पे धान की, ईख की, इनकी खेती थी। लेकिन धीरे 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 करते आज मैं समझता हूँ कि ये जो क्षेत्र है और क्षेत्रों से काफ़ी अच्छा है।
यानी कि आपने कहा कि आ, <laughs> अगर कोई बुलाए आपको तो आप छः मिनट में पहुंच जाएंगे, लेकिन अभी जो रुड़की के हालात हैं, अभी हमारी टीम ने जायजा लिया और कई जगह गए, उन लोग का ये कहना है कि छः मिनट छोड़ो, आप साठ मिनट में पहुंचेंगे लोगों के यहाँ, क्योंकि इतने गड्ढे खोद दिए गए हैं रुड़की में।
छः मिनट में पहुँच जाओ जी। नहीं, रुड़की में गड्ढे खोले, अगर इसके बारे में मैं कहूँ तो मुझे बहुत कष्ट होगा, क्योंकि ये जो योजना थी ढाई सौ तीन सौ करोड़ रुपए की योजना थी, सुरेश जैन जो विधायक थे उस पीरियड में, और मैं इसमें बहुत इनिशिएटिव लिया, क्योंकि इसमें जो बहुत 86 वगैरह के प्रोफेसर्स वगैरह थे वो इसमें मतलब जो है आए हुए थे। उन लोगों ने बहुत तजुर्बा होता है, चंडीगढ़ आगरा वगैरह का सर्वे वगैरह उन्हीं लोगों का किया हुआ था। तो मैं उनके साथ में कई बार गया भी। योजना तो बहुत ही अलग चीज़ थी, ये तो मतलब जो हुआ है काम और जो हो रहा है ये तो बहुत ही बड़ा दुखदाई काम होगा। लेकिन मुझे केवल कष्ट इस बात का, चाहे यहाँ के janpratinidhi रहे या एडमिनिस्ट्रेटर रहा, इसके गंदे कामों को और इसको देखते हुए भी कोई भी इसे रोक नहीं पाया। कैजुअल्टी भी हुई और दिक्कतें बहुत हुई है। सहारनपुर इससे बहुत बड़ा शहर है, वहाँ भी पड़ी छः सात आठ दो महीने में उन्होंने करके छुट्टी करा काम को। और ये जो टेक्निक इनकी थी, मैं समझता हूँ ये तो टेक्निक ही बहुत गलत थी। यहाँ तो जैसे मान लो चैम्बर हैं, नहर के किनारे ये मतलब जो है पानी कलेक्ट करते, गवर्नमेंट से परमिशन लेके, और चैम्बर वहीं पाते। एरिया का इन पे पास सर्वे था ही, एक नंबर में इतना पड़ेगा, दो नंबर में इतना पड़ेगा, तीन नंबर में इतना, और वहीं उसकी क्वेरिंग करने के बाद में रात को जैसी भी मशीन से चैम्बरों के गड्ढे खोदते, वहाँ से एक मशीन से ठा के ला कर डब कर देते। सुबह को पता भी नहीं लगता कि कहाँ बने क्या हुए। एक चैम्बर को खोदने में इनको लग जाए बीस दिन, तो ये सिस्टम ही इनका मतलब मेरी समझ में ये नहीं आ कि क्या सिस्टम रहा। दूसरी बात, जहाँ पे मतलब जो है जैसे आवास विकास है, उसमें अस्सी परसेंट में सिविल लाइन भी थी, फैसिलिटीज़ थी, सरकार की थी, वहाँ नहीं की। जैसे सोलानीपुरम ही है, यहाँ का टैक्स मतलब जो है एक रुपये फुट के हिसाब से जो पहले दो सौ, सवा दो सौ, ढाई सौ रुपये हाउस टैक्स होता था, अब पंद्रह सौ, अट्ठारह सौ और दो दो हज़ार रुपये है। इसके बावजूद भी यहाँ पर मतलब सिविल लाइन नहीं आई। जब मैं लेटर लिख करके एक बार पूछा, मैं लेटर दिखा रहा भी आपको ये, तो उन्होंने लिख दिया कि आपका तो एरिया भी नहीं इसमें। तो मुझे दुख एक बात का है सबसे बड़ा, अब जो लोग टैक्स दे रहे थे नगर पालिका को, और नगर पालिका क्षेत्र में पड़नी, वहाँ पड़ी नहीं। सिविल लाइन है, ये कई एक एरिया ऐसे हैं जहाँ पर मतलब जो है बिल्कुल पोच कॉलोनियाँ हैं, वहाँ पर सब जगह कार्य हुए।
तो यानी कि कार्य सही, मतलब कार्य तो ठीक है कि ADB के काम हो रहे हैं या फिर जिस तरीके से गड्ढे खोदे जा रहे हैं, पर उसकी प्रक्रिया पे, उसकी शैली पे सवाल खड़ा हो रहा है।
बहुत बड़ा सवाल है। अगर मेरा बस चले तो मैं तो उनको खुद पूछ करके बोलता हूँ आपने कैसे मतलब चैनल जो सर्वे हुआ हुआ है, क्योंकि जो सिविल लाइन होती है ये तो एक तरह से उल्टी गिरती है, जहाँ इसका लास्ट डिस्चार्ज होता है वहाँ से इसे डालना शुरू करते हैं। और मेरी समझ तो नहीं कि जो डाल रहे हैं किस पैरामीटर पर डाल रहे हैं, क्योंकि ये तो कहीं कहीं जो है इस रोड के की जैसे कि मुझको पता है कहीं कहीं जो है बीस फुट गहरी है, कहीं अट्ठारह फुट, कहीं पंद्रह फुट। तो मेरे तो ये भी दिमाग में नहीं यार, कहीं पर इन्होंने ईंटों से जैसे एक वो चिन्ह देते हैं हम लोग जो है गंदा पानी निकालने के लिए बाहर, कहीं ईंटों से ही चिन्ह दिया उसको। अब ईंटों से चिन्हा हुआ वो कितने दिन चलेगा, क्या उसमें मतलब जो है ऑब्जर्वेशन है। क्योंकि मेरे को ये लगा कि जहाँ पर हल्ला हुआ इन्होंने बजाय उसके, और उसमें जो अंदर बैठे सीमेंट क्या भाव के लगा रहे, कैसे लगा रहा, कुछ पता नहीं, ऊपर से ढक दिया।
और चलिए, ये तो गड्ढों की बातें हैं, गड्ढों की बातें हमेशा होती रहेंगी, हमें आपसे और आपके विषय में चर्चा करनी है। आ, इसके साथ साथ चूँकि आप पूर्व सभा, आप सभासद रहे हैं, तो उस ड्यूरेशन में और आगे आपकी ऐसी क्या-क्या योजनाएं हैं और आपने क्या-क्या ऐसे ऐसे पद संभाले हैं जो कि मुझे लगता है कि शायद रुड़की की जनता को बताने की ज़रूरत है।
मैं यहाँ पर दो बार वाइस चेयरमैन रहा। डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी का जो मेंबर होता है सभासद ही चुनते हैं।
जी।
यहाँ पर congress का उस टाइम जो है चेयरमैन था, congress का कैंडिडेट खड़ा था। लोग मुझे कच्ची कड़ी के नाम से सोचते थे कि कच्ची कड़ी है टूट जाएगी, लेकिन मैं चार वोटों से जीता। और उसे देखने के बाद सबको ये लगा, लोग कहने भी लगे थे राजनीति के चाणक्य भाई यहाँ भी जीत करके आ गए। तो मेरा मतलब ये कहने का, क्योंकि लोगों की निष्ठा जो है वो मेरे प्रति ये सबको पता था कि काम करते हैं, काम के रहेंगे।
तो अगली बार आ, आप अभी अभी चुनाव होने वाले हैं नियर अबाउट अभी जल्दी ही, तो उस काम के बेसिस पे ही आप वोट मांगेंगे लोगों से?
बिल्कुल काम के बेसिस पे मांगूंगा। और नहीं, लेकिन जो अब बने थे पाँच वर्ष में, मैं कभी, क्योंकि वो बच्चे हैं मेरे बच्चों की तरह, मैं उनसे पूछना नहीं चाहता, कहना नहीं चाहता। मैं सामने भी दिखाऊंगा आपको, जो नाला मतलब जो है बरसात से पहले टूट गया था वो नहीं बनवा सके, और जबकि वो काम जो है ऐसा था दस लाख दो लाख का काम था। एक जगह पाइप मतलब जो है वहाँ पे पुलिया सी बना रखी थी, जब पानी वहाँ भरा लोगों ने तोड़ दी, तोड़ने के बाद किसी ने बनाई नहीं, जब वहाँ लोग गिरे मरे, इसके बाद जो है चौदह चौदह इंच तो मोटा है और इक्कीस फुट लंबा पाइप मैंने डाल दिया, उसमें सड़क में पानी आ रहा जा रहा। जो पिछले चार पाँच साल से यहाँ पे ट्रांसफार्मर के पास जो है बच्चे गिरते थे और वो होते थे, क्योंकि उस पर झगड़ा है गांव वालों का और इसका, तो बनने नहीं देते थे। लेकिन मैंने उनसे केवल एक रिक्वेस्ट की कि ये जो छोटे छोटे बच्चे गिर रहे हैं, या मेरे हैं या तुम्हारे, ये किसके हैं, ये सब हमारे हैं। और वहाँ भी मैंने अभी आठ दिन पहले पाइप डाल दिया, सारी कॉलोनी देखती रहेगी। एक मतलब जहाँ तो एस डी एम भी आए, मदन कौशिक जी जो है शहरी मंत्री वो भी आए, विधायक जी भी आए, अभी जो हमारी मैडम एस डी एम थी बहुत अच्छी हैं, वो भी आई, लेकिन चूँकि उस पर स्टे था, लाचार होके चले गए। नगर पालिका वाले तो कभी सोच भी नहीं सके, आए या देख के चले गए। और आपको जाकर देख लें आप ट्रांसफार्मर के पास में आप आए जाएं।
ये बहुत ही अच्छी बात है कि आपका प्रयास सोलानीपुरम में अच्छे होते चले आ रहे हैं, लेकिन ऐसी कौन-कौन सी समस्याएं आपको अभी भी सोलानीपुरम में दिख रही हैं जिसका समाधान करना ज़रूरी आपको ऐसा लगता है?
सबसे पहले मेरी जो प्रायोरिटी होगी वो यहाँ पर सिविल लाइन डलवाने की है, क्योंकि सिविल लाइन डलने से बहुत चीज़ों का राहत मिलेगी जनता को। और अगर वो भी नहीं हो पाती तो जो नालियाँ हैं, क्योंकि सबसे बड़ी बात ये होती है कि नाली साफ़ नहीं हो पाती, उनमें कचरा निकल नहीं पाता, पानी बैक मारता है। एक सड़क अब बनी, एक दो महीने बाद बनी, एक नाली अब बनी, एक दो महीने बाद बनी, तो उनमें कोई डिज़ाइन करवा रहा मैं, अगर उसमें पाइप गिर गए इस तरह के, क्योंकि वहाँ नालियों तक कोई ऐसा ट्रैफिक नहीं चल पाता, और कोई उसमें ऐसा डिज़ाइन मिल गया कि हाँ ये मतलब जो है सक्सेस रह जाएगा, तो मैं ओपन नाली छोड़ने का ही नहीं अपने पीरियड में।
तो जिस तरीके से सीवर लाइन डलाने की आप बात कर रहे हैं, तो फिर से सोलानीपुरम में गड्ढे हो जाएंगे हो तो?
ये गड्ढा तो ये तो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें मेरी उनसे बात हुई थी जो इसमें एक्सपर्ट्स हैं, तो वो कहते हैं जे पी शर्मा जी हम एक एरिया को नोट वार्ड, जैसे आदर्श नगर है, सोलानीपुरम है, ये तीन चार हैं, इसको हम लेंगे, दो महीने वहाँ के लोग परेशान रहेंगे, हमें गाली दिया करेंगे दो महीने, तो मैंने कहा ये सड़क कैसे बना दोगे?
जी।
उसने कहा हम नाले साथ साथ लेंगे, आगे पहले पहले पानी की लाइन चलेगी, फिर सीवर लाइन चलेगी, तुरंत सड़कें बनेगी। मगर वो तो क्योरिंग नहीं होती। कह ले हम लोग क्या करते हैं, जो पानी की लाइन होती है उन्हें खुली छोड़ देते हैं, उससे जो बैठने होती बैठ जाती है सड़क, जहाँ मिट्टी डालनी मिट्टी डालते हैं। इसके बाद जो हमारे पर रोलर होते हैं, हम देखते हुए इसके ऊपर कौन सा रोलर चल करके ये ठीक करेगा, इसको रोलर चलाते सड़क बनाते जाते हैं। तो ढाई और तीन महीने से ज़्यादा उस एरिया में नहीं लगने के,
यानी कि दो
पूरे शहर शहर को न खोद करके पर्टिकुलर एरिया को खोदते।
तो दो महीने की जो मशक्क़त रहेगी जनता को। लेकिन अभी एक बेसिक क्वेश्चन, जैसे मान लीजिए आपने बोला कि नाले की समस्या का सम, अभी समस्या है एट प्रेजेंट, तीन बार आप सभासद रहे हैं, तो अभी भी एक समस्या क्यों है? ये समस्या तो पाँच साल पहले तक समाप्त हो जानी चाहिए थी रुड़की वाली सोलानीपुरम के लोगों के लिए।
एक्चुअली उस टाइम जो है यहाँ पर अगर पहले कुछ वर्क होता तो उसमें थोड़ा करना पड़ता, यहाँ तो वर्क ही जीरो था। अगर मैं इसको कहूँ जीरो तो आपको एक परसेंट भी यकीन नहीं आएगा, लेकिन आप पता नहीं, मेरे आदरणीय राकेश चंद्रा जी रहे, प्रोफेसर अग्रवाल रहे, कभी कोई मतलब जो है इस तरह का काम नगर पालिकाओं से एक परसेंट भी नहीं हुआ। जो भी काम हुआ वो मेरे पीरियड में हुए सारे, बिजली का हो, यहाँ तक कि नगर पालिका की जगह नहीं है यहाँ क्षेत्र में, मैंने फिर भी ट्यूबवेल लगवा दिया यहाँ पर, और बड़ा झंझट हुआ। पहले ठाकुर लोग आए हमारी है, फिर जो यहाँ बेल्डे के महाराज थे जिन मतलब जो है वो आगे हमारी है, लेकिन मैंने महाराज के पैर छू छू करके बीस दिन उनके घर जा जा करके आखिर उनसे कहा भाई तुम नहीं छोड़ोगे मुझे, तुम अपना ट्यूबवेल लगा लो। ढाई सौ फुट जगह उन्होंने दी थी, जो अब तीन साढ़े तीन सौ फुट में लगा हुआ, क्योंकि उसी पीरियड में उनका मर्डर हो गया था, तो मुझे थोड़ी जगह और मिल गई, वहाँ ट्यूबवेल लगवा मैंने, जिसकी कल्पना भी नहीं कर सकता था कोई।
यानी कि अगर लोगों की सेवा करनी हो, चाहत अगर सेवा करने की है तो राह और रास्ते हमें हमेशा मिल जाते हैं।
हमेशा मिलेंगे। इसको तो मैं लिख कर दे सकता हूँ कि अगर आपके दिमाग में यह है कि मुझे यह सेवा करनी है तो आपको रास्ता मिल जाएगा। उन्हीं के गांव के बेल्डे के कांग्रेसी हैं जबकि वो, उन्होंने मेरे से कहा आप इनके पीछे लगे रहो, आदमी वैसा कैड़ा है बोलने में चालने में, पैसे की बात ना करना। और मैं सुबह पहुंच जाता था आठ बजे उनके घर बेल्डा। तो अल्टीमेटली उन्होंने कहा शर्मा जी तुमने मुझे परेशान कर दिया, तुम ढाई सौ फुट में बना लो, अच्छा जाओ, ट्यूबवेल लगा हुआ है इसी चीज़।
तो अभी सभासद के लिए आप भाजपा से ही लड़ने की?
हाँ, भाजपा से लड़ूंगा क्योंकि मेरा दायित्व तो भी है। मुझे मतलब जो है कभी मैंने पार्टी से जब से ज्वाइन की पार्टी से अलग नहीं रहा। BJP से ही मैं डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी का मेंबर लड़ा, उसमें मैं चार पाँच वोटों से जीता, क्योंकि बीस वोट उसमें टोटल होती हैं, sabhasad देते हैं, उसमें रहा। जब वाइस चेयरमैन की बात आई, वाइस चेयरमैन का मैं लड़ा, उसमें मैं विजय रहा और BJP के पैटर्न पे मैं रहा। मैं अभी ज़िले का उपाध्यक्ष था, वरिष्ठ उपाध्यक्ष, चूँकि अब ज़िला हरिद्वार बन गया तो वहाँ से है, मैं मेंबर हूँ उसमें।
लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि टिकट नहीं मिलता है, टिकट नहीं मिलेगा फिर ऐसे केसेस में आप क्या करेंगे?
वो उस टाइम देखूँगा, वैसा ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि मैं तीन बार का सभासद हूँ और मेरे पास किसी तरह का आरोप नहीं, वाइस चेयरमैन हूँ, डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी का मेंबर हूँ।
आ, ये बहुत ही अच्छी बात है, शुभकामना हम आपको देते हैं कि पार्टी आपको टिकट दे। लेकिन अभी एक छोटा सा सवाल मेरे दिमाग में आ रहा है कि सोलानीपुरम में सिक्योरिटी एक इश्यूज़ नॉर्मली रहा करता था, अभी भी थोड़ा बहुत रहता है, तो उस सिक्योरिटी को लेकर के आपने कभी कुछ ऐसी व्यवस्थाएं करने की कोशिश की है कि लोगों लोग जो है सुरक्षा सुरक्षात्मक दृष्टिकोण से जो है वो सुरक्षित रहें और हमेशा सही रहें, कुछ ऐसी व्यवस्था आपने की हो?
जो हमारे गांव का प्रधान था उसका दबदबा ऐसा था कि दूसरे गांव में चोरी हो जाती थी, उसके गांव में नहीं होती थी, क्योंकि उन्हें पता था कि उसके पास लाइसेंस भी है और वो मतलब मरने मारने से डरेगा नहीं, तुम्हें मतलब जो है वहाँ से वापस भी आना नहीं पड़ने का। मैं आज को ये भी एक इत्तेफाक बता रहा, पंद्रह साल में इस क्षेत्र में कोई ऐसी घटना नहीं घटी, एक दो घटी तो मैं मौके पर पहुंच गया और उन्हें दौड़ा दिए। और ऐसा भी नहीं हुआ जैसे और वार्डों में है, मोहल्लों में है, साकेत में, इसमें उसमें पढ़ने के नाम से लड़के जा रहे, एरिया की लड़कियों को छेड़ रहे, ये कर रहे, सबको पता है कि वहाँ शर्मा है और कोई भी ऐसी हिम्मत नहीं कर पाता कि मतलब इस तरह की घटना कर जाए। बल्कि अभी पीछे दिन में एक डकैती पड़ गई थी, जब एसपी वगैरह यहाँ आए तो एक कोतवाल थे, वो कहने लगे बड़े मजाक के उसमें कि तो जे पी शर्मा जी की वजह से हुआ। तो एसपी ने पूछा भाई ऐसे क्यों? साहब ये sabhasad थे तो पंद्रह साल में इधर कोई भी फड़का नहीं, तो अब क्या ये है नहीं तो अब कैसे हो रहा है यहाँ काम। तो मेरा मतलब यह है कि ये इसलिए भी sabhasad का यही नहीं है कि वो खुद पढ़ के आराम से चैन की नींद सो जाए। अगर उसे कहीं लग रहा है उधर राउंड राउंड ले ले एक दो रात को, एक दो अपने साथ किसी और को ले लो, अपने लड़के को और को, तो पता हो रहता है आदमी को कि इस क्षेत्र में कौन है क्या है। और भगवान की कृपा रही मेरे पीरियड में कभी मतलब जो है यहाँ पे इस तरह की कोई चोरी चकारी नहीं हुई।
मतलब ये बहुत ही अच्छी बात है कि सुरक्षा सभी को चाहिए होता है और आपके रहते हुए अगर अगर कोई ऐसी घटनाएं नहीं घटी हैं, ये और भी अच्छी बात है। और हम भी ऐसा उम्मीद करेंगे, हमारी रुड़की की जनता ये भी उम्मीद करती है कि सुरक्षात्मक दृष्टिकोण से हमेशा वो सुरक्षित रहें और स्वस्थ रहें। और हम भी आपको खूब खूब बधाई देते हैं कि नियर फ्यूचर में आप जो है फिर से आएँ और साथ में जैसा आप काम करने की सोच रहे हैं, जैसी आपकी इच्छाएं हैं, मंशाएं हैं, वो पूरी हों और समाज को लेकर के जो आपके मन में जो दर्द है वो भी उस समस्या का समाधान भी हो। तो हम आपका हमारे इस प्रोग्राम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं आपका।
Thank you very much.
और आप सभी का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हमारे इस कार्यक्रम को देख रहे हैं। और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि ये जो इन्फॉर्मेशन आपको मिली है, जनप्रतिनिधियों की जो इन्फॉर्मेशन हम आपको दे रहे हैं, इस बेसिस पर आप चुनाव, अपना जो डिसीजन है, वोट का डिसीजन है, अपने लाइफ का जो डिसीजन है वो लेंगे। साथ ही मैं ये उम्मीद करूंगा कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अच्छी चीज़ें लोगों तक, जनता तक पहुंच सके। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।